तो फ्रेंड्स आज की न्यूस ऐसी है कि अब जो है गूगल सीरियस लेना चाहता है टैबलेट्स को देट इस वाइव सेपरेटेड एंड्रोइट 12 फॉर मोबाइल एंड टैबलेट्स तो यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों अब टैबलेट में जो है एंड्रोइट 12 का एक वर्शन फॉर लाज स्क्रीन एंड्रोइट 12 एल देखने को मिलेगा आने वाले टैबलेट्स में लेकिए फ्रेंड्स ऐसा था कोरोना से पहले टैबलेट्स की उतनी ज्यादा डिमांड नहीं थी लेकिन बिकॉज अब दी कोरोना सिच्वेशन जहां पे लोग जो है उनके ब बड़े स्क्रीन पर करना पड़ता है तो हर कोई नहीं चाहता दोस्तों की लैप्टॉप खरीदें तो यहां पर टैबलेट को जो है अपनी जगह मिली नव आयोस स्पेस में ऐसा है दोस्तों की इनकी जो आईपैड सीरीज है वर्ल्ड वाइड काफी जादा फेमस है तो यह बिक्ती है लेकिन टैबलेट के एंडॉय टैबलेट के केस में ऐसा नहीं था दोस्तों अब तक लेकिन अब जो है आप लोगों नहीं देखा होगा कि Android टैबलेट की उतनी जगह अच्छी नहीं होती थी लेकिन आप आप लोग देखेंगे कि material भी अच्छा हो गया है और design को भी जो है Android tablet में यहाँ पर improve किया गया है तो यहाँ पर आखरी कमी जो मुझे यहाँ पर लगती है वो यह है कि that is the software front तो यहाँ पर अब जो है आप लोगों को Android 12 L जो है देखने को मिलेगा आने वाले upcoming tablets में definitely एक चीज यहाँ पर दोस्तों कमी ह है जो की companies hardware level पे नहीं कर रही है वो यह है कि दोस्तों cheap tablets पे जो है उन्होंने प्रोसेसर भी जो है अभी MediCore डालना चालू किये हुए है हुप सो आगे चलके जो है और competition create हो और इन tablets में आप लोगों को अच्छा प्रोसेसर देखने को मिले तो बात करते हैं दोस्तों इन Android 12 L के जो features आप लोगों को देखने को मिलेंगे थोड़े बहुत उसके उपर anyway friends if you are new to my channel then definitely consider subscribing to my channel मैं ऐसे ही content आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ तो सबसे पहले मिलेगा दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को an OS optimized for large screen तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा example जो है मैं अभी आप लोगों को देता हूँ अभी जो ads of now screen आप लोगों के लिए चल रही है दोस्तों वो जो है मेरे iPad Air 3rd generation पर चल रही है तो इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों अगर मैं आप लोगों को हिलता हुआ दिख रहा हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कि किस तरीके से जो है एक OS इसको जो है इन लोगों ने optimized किया हुआ है आप लोग देख सकते हैं कि मुझे पीछे की जो है background running apps देखने को मिल रही हैं बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम लोग Twitter की तो Twitter पे दोस्तों जब आप अपने mobile phone पर चलाएंगे तो उसका layout अलग होगा लेकिन यहाँ पर आप ल only जो है यह iPhone या फिर smartphones के लिए बनाई गई है तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे दोस्तों कि देख सकते हैं कि side में जो है black bars आप लोगों को देखने को मिलते हैं same as the case where friends जब मैं इसको जो है landscape mode पे भी रखूं तो same चीज मुझे यहाँ पर देखने को मिलती है तो कही दोस्तों जो screen आप लोगों को सामने देखने को मिल रही है उसमें एक side पे जो है safari browser में मैंने ये वाला camera खोला हुआ है और दूसरे side पे जो है दोस्तों आप लोगों को Google Chrome वाला app देखने को मिलता है फिर दूसरा दोस्तों यहाँ पर आता है powerful and intuitive multitasking तो tablet दोस्तों जब आप लेते हैं तो कहीं न कहीं उस screen format को अच्छा से आपको use करना है तो सबसे अच्छा तरीका यह है दोस्तों कि उसमें जो है multitasking करें जैसे कि phone में भी multitasking होती है दोस्तों लेकिन you all feel that crammed up things right screen state छोटा होता है उसे में आप दो app use करेंगे तो उतना ज्यादा अच्छा नहीं है ले features आप लोगों को यहां पर देखने को मिल जाएंगे तो यह वाले features जो हैं दोस्तों iPad OS में काफी ज्यादा पहले से available है और in fact अभी तो काफी ज्यादा smooth refined है लेकिन Google जो है अब दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना उन्होंने चालू किया हुआ है and I am sure कि वो जो है इस ची Android आपको देखने को मिलता है वही सीधा सीधा डाल देती है तो प्रीमें टैबलेट्स पर जो है दोस्तों जैसे companies like Samsung वह खुझ से खर्चा करती है तो उस case में आप लोगों को उनकी तरफ से ही जो है ऐसे multitasking वाले features देखने को मिलते हैं लेकिन अब जो है यह naturally baked data usually phones में क्या हो कि Google ने side by side ही जो है इस layout को कर दिया है जो कि मुझा लगता है कि काफी जादा intuitive काम करने में जो है यहां पर मज़ा आने वाला है फिर तीसरा feature आप लोगों को देखने को मिलेगा दोस्तों improve compatibility experience तो जैसे कि मैंने आप लोगों को यहां पर बताया दोस्तों Instagram का example तो यहां पर देख माएंगे दोस्तों बड़ी सी screen है और यहां पर आपकी जो app है वो still mobile format में यहां पर खुल रही है which does not provide a very good experience तो यहां पर आप लोगों को सारे tools भी जो है Google प्रोवाइड करा रहा है for the app developers तो उनको जो है काफी जादा इससे help होने वाली है ना दोस्तों एक चीज़ आता हूं iOS के case में phone में iOS चलता है और जो tablets रहते है Apple के उसमें iPad OS चलता है तो यहां पर कही न कहीं जो आप लोगों को experience देखने को मिलता है दोस्तों दोनों ही case में अपने level पर superior देखने को मिलता है और जहां तक बात करें इसके availability की तो दोस्तों यहां पर early 2022 में जो है इसका release आप लोगों को देखने को मिल जाएगा